तो Pirates of the Caribbean मुवी को लेकर मेरे पास कुछ अच्छी खबरे भी हैं और कुछ बुड़ी खबरे भी तुम कौन सा सुनना चाहोगे? तुम्हे जॉनी डेप के फैंस हर गली महले में मिल जाएंगे अगर तुम उसे पूछोगे कि तुम्हें जॉनी डेप के कौन से अगली मुवी देखनी है तो हर एक बंदा यही कहेगा कि मुझे Pirates of the Caribbean का 6th पार्ट देखना है और बंद रहा है तो कब तक रिलीज होगा? उसमें जॉनी डेप देखने को मिलेंगे किनी फैंस के बहुत ही सवाल है तो उसी का जवाब देने के लिए आज मैं यह छोटी सी वीडियो तुमारे लिए लेकर आया हूँ डिजनी वाले Pirates of the Caribbean के पाच और पार्ट से एद्दम मोटा पैसे कमाये थे और इसकी 6 पार्ट भी बन रही थी मगर डिजनी वालों ने खुद ही उर्ता भाला ले लिया क्योंकि जॉनी डेप के खिलाफ उनकी वाइफ एमबर हड ने केस किया था इसके बाद डिजनी वालों को कहना ऐसा था कि उनके रेपेटेशन खराब हो रहा इसकारण और उन्होंने जॉनी डेप से रिष्टानाता तूर दिया मगर बाद में डिजनी वालों के साथ प्रैंक हो गया और जो जॉनी डेप थे वो इनोसेंट प्रूफ हो गये दिजनी वाले फिर से आ गए मुँ उठा के जॉनी डेप के पैस के चलो हमारे पाइडरस ओफ दे करेवियन 6 में आ जाओ लेकिन जॉनी डेप ने कहा कि मुझे आप तुमारे साथ काम ही नहीं करना और कई लोगों का तो कहना ऐसा भी है कि डिजनी वालों ने जॉनी डेप को करीबन 300 मिलियन डॉलार ओफर किये कि वो अपने कैप्टन जैक स्पैरो के रोल में वापस आ जाए ये पैसे इतने ज्यादा है कि हॉलिवोड की बड़ी बजट की मुवी बन जाती इतने पैसे में और अभी पारेट्स ओड़ के रेवियन के उपर काम चल रहा है लेकिन मुवी में आपको कैप्टन जैक स्पैरो को करेक्टर नहीं देखने को मिलेगा तो डिजनी वाले नए कास्ट के साथ पारेट्स ओड़ के रेवियन का सिक्स पार्ट को बना रहे हैं इसको तो सिक्स पार्ट बोलना भी अच्छा नहीं लग रहा है इसको आप इस पीन ओफ बोल सकते हो पैड़सोड एक रिबूट बोल सकते हो लेकिन अभी भी डिजनी वाले जोनी डेप से बात कर रहे हैं अगर उनका मामला सेटल हो जाता है तो इस मुवी में आपको जोनी डेप का एक कैमियो देखने को मिल सकता है जिनसे उनके फैन खुस हो जाए मैं तो इतना ही कमगा कि अगर मुवी में जोनी डेप नहीं है तो मुवी को बना होई मासालो डिजनी वालो ज्यादा अच्छा होगा नहीं तो बहुत गालिया खाओगे क्योंकि कैप्टन जैक्स पेरू की जगा जोनी डेप के लावा और कोई भी नहीं ले सकता औ आप मेरी और सारी वीडियो पर गौर्फ फर्माइए एंड वीडियो को लाइक करके चैनल सस्क्राइम आरके बएज आईए और अपने और अपनी परिवार का ध्यान रखिए और तिकती रहिए एस्टू मूवीज